सो हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। मैं K. P Sant आप सभी का न्यू वीडियो में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, तस्वीरें आप लोग देख सकते हो, आज मैं आया हुआ हूं सराय काले खां और तस्वीरें देख सकते हो, यहाँ पर यह बनाया जा रहा है delhi meerut rrts का पहला स्टेशन दोस्तों, जिस पे आपको बता दूं कि कौन कोच लेवल बन चुका है, प्लेटफॉर्म लेवल के लिए काम किया जा रहा है और जिसका जो प्लेटफॉर्म के ऊपर प्ले जो रूफटॉप बनाया जाएगा दोस्तों, उसका स्ट्रक्चर का काम किया जा रहा है। और जैसे ही हम इसको क्रॉस कर जाएंगे तो वैसे ही आप सभी को देखो ये पिलर बन चुके हैं, कंप्लीट हो चुके हैं। अब इन पर आई गटर द्वारा एक पिलर से दूसरे पिलर के बीच में कनेक्ट किया जाना दोस्तों। ये आ रहा है निजामुद्दीन से, यानी कि रेलवे स्टेशन से ये जो पिलर बनाए गए हैं दोस्तों, ये निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन से आ रहे हैं, जो कि RRTS पे कनेक्ट करेंगे दोस्तों RRTS को। तस्वीर आप लोग देख सकते हो। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए K. P Sant को लाइक शेयर कमेंट करो ज़्यादा से ज़्यादा। K. P Sant लाता रहता, आप लोगों को इंफॉर्मेशन देता रहता है मेरे प्यारे दोस्तों। तो देख सकते हो आपकी, आपको सभी को बता दूं दोस्तों कि कौन कौन पेज कौन कोच लेवल बन चुका है, प्लेटफॉर्म लेवल बनाया जा रहा है अभी और रूफटॉप का स्ट्रक्चर भी लगाया जा रहा है। तो देखो ये सारे पिलर बन चुके हैं दोस्तों। जब हम निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन से आएंगे और ये RRTS को कनेक्ट करेगा दोस्तों। तो आप लोगों को अगर पूरा अपडेट देखना है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों, क्योंकि मैं आप लोगों को फुल अपडेट देने की कोशिश करूंगा। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना मेरे चैनल पर दोस्तों, क्योंकि कुछ कुछ दिनों से मैं ज़्यादा परेशान चल रहा हूँ, इस वजह से अपडेट नहीं आ रहे पा रहे हैं चैनल पर दोस्तों। लेकिन इस वीडियो के बाद में आप सभी के बीच में आप लोगों को पर डे अपडेट्स देखने के लिए मिलेंगे K. P Sant के चैनल पर। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट कर लो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों, और मुझे बताओ कमेंट करके कि आप लोग कमेंट भी नहीं करते हो दोस्तों। अगर कोई दिक्कत कोई परेशानी हो जाती हो, देखो यहाँ पर ये मेट्रो स्टेशन मेट्रो स्टेशन है दोस्तों, जो कि है पिंक लाइन का निजामुद्दीन, यानी कि सराय काले खां में दोस्तों। अब आप लोगों को बता दूं, देखो पहले से क्या था, एक तो निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन था, दूसरा बस स्टैंड था, तीसरा फिर इसमें क्या मेट्रो स्टेशन बनाया गया, अब चौथा दोस्तों क्या इसमें RRTS का स्टेशन भी बनाया जा रहा है, जो 180 किलोमीटर की रफ्तार से दोस्तों दौड़ेगा। और भविष्य में आने वाले टाइम में दोस्तों यहाँ से कई लाइन गुजरने वाली हैं, वो आप लोगों को आने वाले अपडेट्स में मैं बताऊंगा और दिखाऊंगा अभी आप सभी को दोस्तों। तो देखो किस तरीके से यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है दोस्तों, देखो आप लोग।
दिन रात यहाँ पर काम चल रहा है sarai kale khan RRTS के स्टेशन, स्टेशन पर दोस्तों। कौन कौन से लेवल पर देखो ये शटरिंग लगाई जा रही है दोस्तों और प्लेटफॉर्म लेवल अब तैयार करने का काम किया जा रहा है। और ये है ISBT bus stand Sarai Kale Khan. देखो आप सभी किस तरीके से यहाँ पर काम तेज़ी के साथ में किया जा रहा है दोस्तों। मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए और बताया जाए। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए Kpsant को लाइक शेयर कमेंट करो ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो कर लेना, नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही वीडियो देखते रहो Kpsant के चैनल पर मेरे प्यारे दोस्तों। Kpsant लाता रहता है, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता है मेरे प्यारे दोस्तों। और किस तरीके से दोस्तों sarai kale khan RRTS का स्टेशन बनाया जा रहा है वो आप लोग इस वीडियो के माध्यम से देख भी सकते हैं। आप लोग देखो प्लेटफॉर्म लेवल पर जो स्टील का स्ट्रक्चर लगाने का काम किया जा रहा है, फिर इसके बाद में रूफटॉप लगा दिया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों क्या इस पर सूर्य प्लेट भी लगाई जाएंगे दोस्तों। देखो सोलर पैनल भी लगाए जाएंगे, यानी कि इसके ऊपर दोस्तों रूफटॉप के ऊपर सोलर पैनल लगाने का काम भी किया जाएगा। तो देखो अभी आधे पिलर बन गए हैं और आधे पिलर पे ये देखो शटरिंग लगी हुई है और आधे पिलर को ऊपर बढ़ाने का काम किया जा रहा है। और जैसे जैसे ये पिलर बन जाएंगे दोस्तों, फिर उसके बाद में कॉन्कोर्स लेवल बनाया जाएगा, उसके बाद में दोस्तों प्लेटफॉर्म लेवल भी बनाया जाएगा, जो कि आधा बन के कंप्लीट भी हो चुका है प्लेटफॉर्म लेवल दोस्तों sarai kale khan RRTS के स्टेशन पर। दोस्तों मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए। अब तक तो आप लोगों ने डे में देखा था, अब आप सभी नाइट में देखो इसका यहाँ का व्यू क्या कैसा व्यू आ रहा है दोस्तों। और इसके बगल में ही अभी न्यू फ्लाईओवर भी बन के कंप्लीट हुआ, उसका मुहूर्त भी हो चुका है, गाड़ियाँ चलने लगी हैं। जो जाम का सामना करना पड़ता था वो जाम भी ख़त्म हो चुका है दोस्तों। तो देखो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा नज़र आएगा कि शटरिंग लगी हुई है, कॉन्कोर्स लेवल बनाया जा रहा है दोस्तों। और प्लेटफॉर्म लेवल के ऊपर दोस्तों जो रूफटॉप का स्ट्रक्चर है उसको भी लगाया जाने का काम किया जा रहा है। तस्वीर आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पर काम किया जा रहा है रूफटॉप के स्ट्रक्चर को लगाने का दोस्तों। सारे स्टेशनों से ये कुछ अलग ही रूफटॉप होगा दोस्तों, क्योंकि सबसे भव्य और सबसे सुंदर स्टेशन यही होने वाला है, क्योंकि यहाँ से चार पांच लाइन और एक्स्ट्रा होने वाली है। एक अलवर होने वाली है, दूसरी पानीपत होने वाली है, तीसरी पलवल होने वाली है और चौथी तो आपको पता ही है कि दिल्ली मेरठ की बनाई जा रही है। तो देखो चार चार पाँच पाँच लाइनें यहाँ से गुजरेंगी। तो इसी, इसी।